पार्ट तीन, मुर्गे की बांग। एक था मुर्गा, नाम था खूं। पता है क्यों? क्योंकि वह कुकड़ू कू की जगह करता था कुकड़ू खूं। खूं देखने में बहुत सुंदर था, बहुत बड़ा बड़ा सा, एकदम सफ़ेद रंग का। उसकी सुंदर सी लाल रंग की चोंच थी और सिर के ऊपर लहराती हुई कलगी। खूं बड़ा चतुर भी था। एक लोमड़ी बहुत दिनों से उसे पकड़कर खाने की ताक में थी, लेकिन हर बार खूं उससे बच निकलता था। इसलिए खूं अपने आप को बहुत ज़्यादा चतुर समझने लगा था। एक दिन पेड़ की सबसे ऊँची वाली डाल पर बैठने ही वाला था कि अचानक ज़ोर से हवा का एक झोंका आया और खूं ऊपर से गिर पड़ा। उसे देखकर सभी जानवर हंसने लगे। कुत्ता भों हो हो, भों हो हो करके हंस रहा था। बताओ बकरी कैसे हंस रही थी और घोड़ा कैसे हंस रहा होगा? खूं को गुस्सा आ गया। उसका चेहरा फूल गया और आँखें लाल हो गईं। वो कॉक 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 करके सोचने लगा, ये लोग मेरा मज़ाक बना रहे हैं, मैं इन्हें नहीं छोड़ूँगा। सुबह होने दो, इन सबको बता दूँगा। अगले दिन तड़के ही मुर्गा उठ गया। इतनी सुबह थी कि अभी सूरज तक नहीं जागा था। खूं ने अपने पंख से अपनी आँखें मली, ज़ोर से अंगड़ाई ली। फिर वह अपनी गर्दन लंबी करके ज़ोर से कुकड़ू खू चिल्लाने ही वाला था कि रुक गया। उसने कुकड़ू खू नहीं किया। उसे याद आ गया कि कैसे कल सब जानवर उस पर हंस रहे थे। खूं ने सोचा, अब देखना, अब पता चलेगा इनको मेरे ऊपर हंसने का क्या मतलब होता है। जब मुर्गे ने खुकड़ू खू किया ही नहीं तो कोई जानवर जगा ही नहीं। भला मुर्गे की बांग के बिना कोई कैसे जागता? सभी जानवर सोते रह गए। धीरे धीरे सूरज उगा। पहले वह दूर के पहाड़ों के ऊपर आया, अब उसका चेहरा पेड़ों के ऊपर भी दिखाई देने लगा। लेकिन अभी भी सारे जानवर सोते ही रहे। सोते सोते वे खर्राटे ले रहे थे। कुत्ता कर रहा था भौर भौर। बताओ, बकरी कैसे खर्राटे ले रही होगी और घोड़ा कैसे खर्राटे ले रहा होगा? धीरे धीरे सूरज और भी चढ़ गया। अब मुर्गे को भूख लगी। उसने इधर देखा, उधर देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा। फिर उसे याद आया कि घोड़े के लिए बहुत सारे चने रखे होंगे। खूं हमेशा कोशिश करता था कि घोड़े के लिए रखे चने खा ले, लेकिन घोड़ा खाने ही नहीं देता था।
आज खू को लगा कि घोड़ा तो सो रहा है, इसलिए अब मौका है। मुर्गा पेड़ से उतर आया और चने खाने लगा। उसने खूब चने खाए। खाता गया खाता गया खाता गया। इतना खाया इतना खाया कि वह फूल कर एकदम गेंद की तरह गोल मटोल कुप्पा हो गया। उसने एक बड़ी सी डकार ली और थप से बैठ गया। अब उससे चलते ही नहीं बनता था। इतने में वहाँ लोमड़ी आई। लोमड़ी ने देखा, अरे वाह, मुर्गे से तो चलते ही नहीं बनता है, अब बचकर कहाँ जाएगा? मुर्गा बेचारा बुरी तरह घबरा गया। उसने डर के मारे एकदम पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन उससे तो हिलते ही नहीं बना। अब लोमड़ी उसकी तरफ़ बढ़ने लगी। उसका मुँह खुला हुआ था, उसके पैने पैने दांत चमक रहे थे, लाल लाल जीभ लपलपा रही थी और मुँह से लार टपक रही थी। मैं तुमको खा जाऊँगी, लोमड़ी ने कहा, मैं तुमको खा जाऊँगी। लोमड़ी और भी पास आ गई। खू को उसकी काली नाक और चमकती आँखें दिखने लगी। लोमड़ी खू पर झपट कर उसकी गर्दन दबोचने ही वाली थी कि अचानक मुर्गे को कुछ याद आ गया। वह ज़ोर से चिल्लाया, कुकड़ू यह सुनते ही सभी जानवर जाग उठे। उन्होंने देखा कि लोमड़ी मुर्गे पर झपटने वाली है। कुत्ता तेज़ी से दौड़ता हुआ आया और ज़ोर से लोमड़ी की पूंछ काट खाई। बकरी दौड़ती हुई आई और लोमड़ी की ज़ोर से सींग मार दिए। घोड़ा दौड़ता हुआ आया और लोमड़ी को इतनी ज़ोर से दुलती मारी कि लोमड़ी गुलाटी खाती हुई हवा में उछल पड़ी। ज़मीन पर वापस गिरने के बाद वह वहाँ से जो भागी कि अभी तक नहीं दिखी। उस दिन के बाद से मुर्गा भी रोज समय पर कुकड़ू करता चला आ रहा है।